हेलो दोस्तों ये है होंडा होने 2.0 BS6 होनडा होने 2.0 में दो वैरियंट आते हैं 5 कलर आप्सन के साथ ये होने 2.0 का स्टेंडर वैरियंट है मैटलेक रेड कलर के साथ इसके फीचर्स क्या है, माइलेज क्या है, नई अन्रोड कीमत कितनी है ये सारी जनकारी मैं आपको इस वीडियो में देने बाला हूँ तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ इसके फ्रंट प्रोफाइल से तो यहाँ पर आपको मिल जाता है होनडा का स्टीकर इसके मीटर कंसोल के उपर यहाँ पर आपको नमबर प्लेट लगाने का उपसन मिलता है और इसके इंडिकेटर आपको मिल जाते हैं इसमें आपको जो है LED वल्व वाले जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं और यहाँ पर आपको जो है रेड कलर का कॉंबिनेशन भी मिल जाता है और इसकी जो हैड लाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली LED हैड लाइट देखने को मिल जाती है जैसा कि यहाँ से आप इसकी लो बीम और हाई बीम की लाइट को देख सकते हो जो की नैट के लिए काफी जादा कमफर्टेवल दी गई है इसकी रोशनी अब चलते हैं इसके नीचे की सैड में तो यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले मटकार्ड को देख सकते हो जो की मैट रेट फिनिस में दिया गया है और जो की डूल टोन कलर में दिया गया है 276 mm डाय मीटर डिस्क ब्रेक के साथ में और इसके फ्रंट में आपको 100 Y70 सेक्षन के टायर साइज मिल जाते हैं और इसके फ्रंट में आपको 17 इंचिस के ब्लैक कलर के अलॉइ बिल दिये गए हैं और यहां पर आपको गोल्डन कलर के अपसाइड डाउन फॉर्क टाइप ए सस्पेंसन मिल जाते हैं जो की काफी यूनिक लग रहे हैं तो बात करें इसके मीटर कंसोल की तो इस बाइक में आपको फुली डिजीटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है जैसा कि यहां से आप इसकी डिस्प्ले को देख सकते हो और यहां पर आपको टन सिगनल इंडिकेशन लाइट इंजिन माल फंक्शन, गियर नूटरल, ABS इंडिकेशन और मैन हैड लाइट इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको RPM की reading, किलोमीटर पर आर की speed की reading और यहाँ पर clock दी गई है और यहाँ पर आपको किलोमीटर की reading और यहाँ पर fuel की reading और यहाँ पर आपको gear position indication light दी गई है जैसा कि इस back में आपको 5 gear मिल जाते हैं जो आप इस display पर देख सकते हैं और यहां पर आपको दो बटन मिल जाती है, इस मीटर कंसूल को एड़जस्ट करने के लिए, जैसा कि दूस्तों यहां से आप इसकी हैंडल वार रोट को देख सकते हो, यहां पर आपको की पॉइंट देखने को मिल जाता है, और इसकी जो साइड मिरर हैं, वो भी काफी यून जाता है, अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें, तो इसकी जो डेजाइन है, वो काफी ज़्यादा यूनिक और काफी ज़्यादा एग्रेसिव दी गई है, और इसके फ्यूल टेंग के ऊपर आपको जो होंडा का 3D में लोगो दिया गया है, जो की क्रोम फिन देखने को मिल जाती है, और इसके फ्यूल टेंग की जो कैपिसिटी है, वो 12 लीटर की दी गई है, और इस बैक में आपको split seat मिल जाती है, जो की separate है, और इसकी जो कुछनिंग है, वो भी काफी soft इस बैक में आपको देखने को मिल जाती है, और इसके side panel पर 2.0 और HET BS6 का logo दिया गया है और बात करें इसके पीछे वाले टायर के साइज की तो यहां पर 140 y 70 सेक्षन का टायर साइज मिल जाता है इसमें 17 इंचिस के ब्लैक कलर के अलॉइ विल दिये गए हैं ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो यहां पर आपको डिस्क ब्रेक का ओप्सन मिल जाता है 220 mm की डायमीटर के साथ में और इसका जो पीछे वाला टायर है वो भी काफी चौड़ा मिल जाता है जैसा कि यह स्पोर्स नेक बाइक है और दोस्तों इसके सस्पेंशन की बात करें तो यहां पर आपको मोनो क्रोच टाइप का सस्पेंशन मिल जाता है जो की मोस्टली आपको स्पोर्स बाइक में देखने को मिलता है जैसा कि यहां से आप देख सकतेそれでは और इसके पीछे ड़ी देखने को मिल जाते हैं और पीछे का जो लॉक है वह भी आपको काफी अट्रीक्टिव देखने को लगता है और इसकी जो Erde में चलें तो यहां भी आपको आप सेम स्चीकर और ग्राफिक सौन इपrom में तो यहां पर आपको company fitted black color का साड़ी गार दिया गया है जिसके ऊपर आपको plastic की covering देखने को मिल जाती है यहां पर आपको adjustable footrest और chancet का जो cover है वो आपको plastic का देखने को मिल जाता है और यहां पर आपको राइडर के लिए adjustable footrest और यहां पर आपको five gear का manual setup आप देखने को मिल जाता है इस bike में और यहाँ पर side stand और man stand दिये गए हैं और इस bike में आपको 166 mm की ground clearance मिल जाती है और इसका जो engine का जो color है वो black color में दिये गया है और यहाँ पर आपको company fitted black color का एक leg guard भी मिल जाता है और नीचे आपको engine call भी मिल जाता है जो कि इसके engine को protect करता है दूल मिट्टी और कीचर से करें इसके engine और power की तो इसमें दिया है 184.4 cc का air cooled forest truck ऐसा engine इसकी maximum power है 17.26 ps की 8500 rpm पर इसका maximum torque है 16.1 nm का 6000 rpm इसके acceleration की बात करें तो यह bike 60 km पर आर की speed को 4.67 second में achieve कर लेती है और इसका total weight है दोस्तो 142 kg तो अब चलते हैं इसके engine की दूसी side में तो यहांसे आप इसके engine के दूसी side को भी देख सकते हो यहां पर आपको engine oil का cap और यहांपर इसके engine head के ऊपर एक spark plug दिया गया है और यहाँ पर आपको एक oxygen sensor देखने को मिल जाता है इसके exhaust के corner के side में और यहाँ से आप इसके catality converter को देख सकते हो जो की नीचे की side में दिया गया है और जो की matte blackness में है और यहाँ पर आपको brake pad और adjustable footrest मिल जाता है rider के लिए और यहाँ से आप इसके exhaust को देख सकते हो इसके उपर जो plate दी गई है वो आपको fiber की मिलती है और यहाँ से आप इसके exhaust की पीछे की design को भी देख सकते हो जो की काफी unique दी गई है अब दोस्तों मैं आपको इसके engine का sound और इसके exhaust के sound को note करा देता हूं तो हम bike को start कर लेते हैं तो जैसा कि दोस्तों bike start ओची है तो आप दोस्तों यह आप इसके engine के sound को सुन सकते हो जैसा की Honda का engine होता है वह काफी ज्यादा refined होता है और यह से आप इसके engine की sound को अब मैं आपको इसके exhaust के sound को気 note करा देता हूं तो यहांसे आप इसके exhaust के sound को तो दोस्तो अब बात करें इसके माइलेज की तो जैसा कि दोस्तो ये बाइक 184 CC की है तो उसके साथ से इसका जो माइलेज है वो आपको 45 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से मिल जाएगा अगर आप इसको 50-60 की स्पीड पर चलाते हैं तो एकोनोमी जॉन में अब दोस्तो बात करें इसके प्राइस की तो होंडा होनेट 2.0 स्टेंडर वेरियंट की ओन रोड कीमत है 156,949 रुपे ये ओन रोड कीमत मैंने आपको बताई है दुगार होंडा बांगुर कॉलकाता सुरुम की अगर आप कॉलकाता या आसपासे हैं तो ही इस नीचे दिवे नंबर पर कॉल करना अधरे स्टीड वाले बिल्कुल भी टेंसन ना लेना आप अपनी सिटी का नम मेरे को कमेंट कर देना मैं आपको आपकी सिटी का ओन रोड प्रैस रिपलाई करके बता दूंगा होंडा होंडा होंडेट 2.0 का दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इ अगली वीडियो में